Conjunctions, हुरूफ़ अतफ़, हुरूफ़ जोड़। तो चलिए सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, बेल आइकन को दबाते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं और शेयर करते हैं। अस्सलामुअलैकुम friends and dear students, welcome to active learners point, welcome in the English class. तो फ्रेंड्स, आज हम कंजक्शंस ये सीखने वाले हैं। conjunction यानी हुरूफ़ अतफ़, हुरूफ़ जोड़। तो कंजक्शंस के तौर पर जो वर्ड्स इस्तेमाल होते हैं जैसे कि for, and, nor, but, or, yet, so, तो ये जो वर्ड्स है ये कंजक्शंस कहलाते हैं। ये किसी दो वर्ड्स को या दो सेंटेंसेस को जोड़ने के लिए यूज़ होते हैं। तो इसे याद रखने के लिए यहाँ पर ये शॉर्ट फॉर्म बनाया गया है फैन बॉयज़, तो इससे आप याद रख सकते हैं। जैसे कि फर्स्ट है फॉर, तो for we sometimes use for as a conjunction meaning because we use it in very formal and often literary context. तो यहाँ पर जो फॉर है ये क्योंकि के लिए या इसलिए भी इस्तेमाल होता है, या क्योंकि के लिए बिकॉज के तौर पर भी इस्तेमाल होता है। जैसे कि for example, we love God for he first loved us. We love God for he first love us. तो यहाँ पर जो फॉर है बिकॉज के तौर पर इस्तेमाल हुआ है। उसके बाद सेकंड है एंड। एंड मतलब और। And use to connect words of the same part of speech, clauses और sentences that are to be taken jointly. तो एंड ऐसे वर्ड्स जो उन्हें कनेक्ट करने के लिए इस्तेमाल होता है जो किसी भी स्पीच के सेम पार्ट्स है, क्लॉजेस है और सेंटेंसेस के सेम पार्ट है। That are be that are to be taken jointly, और उससे उन जो जो दो वर्ड्स हैं उनको जोड़ा जाता है। जैसे bread and butter, tea and coffee, tomato, potato and spinach, इस तरह से। थर्ड है नॉर। नॉर का मतलब है ना ही। नॉर किस लिए यूज़ होता है? Nor use before the second or further of two or more alternatives, the first being introduced by a negative such as neither or not, to indicate that they are each untrue or each do not happen. तो नॉर आ, किसी भी सेंटेंस में नहीं बताने के लिए सेकंड या उसके फर्दर ऑफ टू और मोर अल्टरनेटिव्स के तौर पर इस्तेमाल होता है। जैसे कि They were neither cheap nor convenient, वो ना ही चीप है ना ही कन्वीनियंट है। तो यहाँ पर दोनों में ना ही इस्तेमाल हो रहा तो इसकी जगह हम नॉर या नाइदर यूज़ कर सकते हैं। फर्स्ट में they were neither cheap और नॉर कन्वीनियंट, यानी कि वो न चीप है ना ही कन्वीनियंट है, तो यहाँ पे नॉर इस्तेमाल हुआ। फोर्थ है बट, बट यानी लेकिन। But use to introduce a phrase और clause contrasting with what has already been mentioned. तो बट जो हो चुका है उसे बताने के लिए और उसके बाद लेकिन के तौर पर यूज़ होता है। जैसे कि ही स्टम्बल्ड बट डिडंट फॉल, वो उसे ठोकर लगी लेकिन वो गिरा नहीं। तो यहाँ पर लेकिन वो गिरा नहीं के तो बोलने के लिए यहाँ पर क्या यूज़ किया, बट, लेकिन वो गिरा नहीं। ही स्टम्बल्ड, उसे ठोकर लग गई, बट यानी कि लेकिन, डिडंट फॉल तो वो गिरा नहीं। इस तरह से बट conjunction के तौर पर यूज़ होता है। उसके बाद है फिफ्थ है और, और यानी या। जिस तरह से यूज टू लिंक अल्टरनेटिव्स, ये या वो, इस तरह से हम जब बोलते हैं तो हम और का यूज़ करते हैं। जैसे कि अ कप ऑफ टी और कॉफ़ी, टी और कॉफ़ी, टी या कॉफ़ी, यानी कि इन दो वर्ड्स को जोड़ने के लिए क्या यूज़ हुआ, और। जैसे कि ग्लास और कप, तो यहाँ पर क्या यूज़ होगा, और। इस तरह से दो वर्ड्स को या जब हमें बोलना है तो और बतौर conjunction यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद है नेक्स्ट येट, येट यानी फिर भी। अब but at the same time but nevertheless यानी कि बहरहाल, नेवरथलेस यानी बहरहाल, बट लेकिन, एट द सेम टाइम सही सेम वक्त पर, बट नेवरथलेस बहरहाल। Example, the path was dark yet I slowly found my way. Path कैसा था, डार्क था, रास्ता डार्क था, फिर भी yet I slowly found my way, फिर भी मैंने अपना जो रास्ता है वो मैंने ढूंढ लिया। इस तरह से येट का इस्तेमाल बतौर conjunction कर सकते हैं। उसके बाद है सो।
So and for this reason therefore. So का मतलब है इसलिए, सो यानी इसलिए। तो सो किस लिए यूज़ होगा? And for this reason therefore, किसी रीज़न के लिए देयरफॉर, इस तरह हम बोलते हैं ना therefore I was not came, इस तरह से। For example, it was still painful so I went to see a specialist. It was still painful, वो अभी भी पेनफुल था, so I went to see a specialist, तो फिर इसलिए मैं स्पेशलिस्ट के पास गया। सो यानी कि इसलिए, इसलिए मैं स्पेशलिस्ट के पास गया। इस तरह से सो का जो यूज़ है वो conjunction के तौर पर इस तरह से किया जाता है। तो आई होप आपको ये जो सेशन है वो अच्छे से समझ में आया होगा और जो कंजक्शंस है और उनके यूजेस किस तरह से करना है वो भी आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thanks for watching.